चेक करिए प्लीज नाव क्लियर वोइस येस चलिए ठीक है ओडेवर तो मैं क्या कह रहा था कि प्रोविजन फॉर डेप्रीशेशन जो है वो उसका एक दूसरा नाम भी है देट इस एक्यूमलेटेड डेप्रीशेशन दोनों का मतलब सेम ही है प्रोविजन फॉर डेप्रीशेशन कहलो या एक्यूमलेटेड डेप्रीशेशन कहलो हम अभी तक डेप्रीशेशन कैसे लगाते आएं अगर हमारे पास मान लिया जा एक M1 है और अगर उसकी कीमत हम मान लेते हैं के सर 10,000 है तो पहले साल में अगर SLM 10% है तो आप ऐसे डेप्रीशेशन लगाते आए थे 10,000 और फिर आपका एसेट का वेल्यू बच जाता था कितने रुपे 90,000 ठीक है अब भी यही है हमारा इसी चीज को करने के दो तरीके हैं एक तरीका हम सीख चुके हैं जिसके अंदर हमने क्या करा था इसी के अंदर टू हमने बैंक से पर्चेस दिखा दिया था इसको तैट इस 10,000 और बाई साइड में डेप्रीशेशन कर दिया एक्जामनर कहता है कि भाईया इसको करने का एक और तरीका है आंसर पर कोई फरक नहीं पड़ेगा करने का एक और तरीका हम जानना चाहते है कि तुम्हें दूसरा तरीका आता है या नहीं आता तो सब्सक्राइब दूसरे तरीके में क्या होता है हमारा accumulated depreciation account normally accumulated depreciation account का मतलब क्या होता है अब ध्यान से देखना में दो balance sheet आपके सामने बनाता हूँ दोनों में पहले बताना क्या फरक है क्या answer में कोई changes है ये बताना माल लेते हैं ये हमारा balance sheet है और present में हमारे पास अगर machinery है तो हमें ऐसे दिखाते है अगर हमारे पास 10,000 है तो 10,000 यहीं depreciation minus कर देते है एक हजार और बचा कितना value हमारा नो हजार रुपए बच गए फिर अगले साल में हम डैप यहीं से minus कर देते हैं दूसरा method कहता है कि ऐसे मत करो आप machinery यहां दिखाओ और machinery कितने कैसर 10,000 और इसका डैप न इधर दिखा दो और उस डैप का नाम बदल दो बस यह भी balance sheet है और यह भी balance sheet है इस पूरे account के अंदर अगर देखो आप तो account में net impact कितने रुपए का है 9,000 और same इसी account में आप अगर सोचो एक पल को तो यहां पर भी आपको देखने को कितना मिलेगा 9,000 ही मिलेगा क्योंकि 10,000 में से 1,000 जब आप माइनस करोगे तो 9,000 ही बचे में तो बस दिखाने का तरीका अलग है मतलब दोनों में क्या है एक ही है ठीक है तो इस method में क्या कहा गया प्रोविजन में बोला गया कि आपका जो assets होगा अगर मान लो आपका assets जो है suppose 50,000 का है तो आप ऐसा करना depreciation जो होता है उस depreciation को यहां से माइनस मत करना अलग से कहीं depreciation दिखा दो मान लेते हैं 5,000 रुपे दूसरे साल में यह assets कितना बचेगा सर 50,000 डप्रिशेशन का total होग उस account में ना दिखा करके हमें separate account में दिखाना पड़ेगा इस बात को समझने के लिए हम एक और छोटा सा example लेते हैं और उस example में हम अच्छे तरीकी से समझ जाएंगे पहले हम questions बिल्कुल भी नहीं करेंगे कि एकदम से question करा हम confused होगे हम बिल्कुल दीरे दीरे लेके या तो change method या provision दो में से question आने के chances ज्यादा हैं तो मैं एक example ले लेता हूं आपके सामने account कैसे बनना है सेम जैसे पहले सीखा था वही account बनेगा एक बेट चलिए यह आगया date यह पर्टिकुलर अभी जब account बनाएंगा आपको एकदम clear हो जाएगा प्रेट लिए और यह डेबिट साइट और यह कौन सा साइड है क्रेटिट साइट दो अकाउंट बनाने हैं एक और कॉपी कर लेते हैं इसको चलिए इसका नाम रखते हैं मसीनरी अकाउंट और इसका नाम क्या रखते हैं प्रोविजन पूर डेप्रिशेशन और डेप्रिशेशन करेक्ट दो अलग अलग हैं मैं एक एक्जामपल ले लेता हूं जैसे मान लिया जाएं मेरे पास M1 है एक चार दो हजार बीस में एक लाग का सेम M2 लिया मैंने एक दस दो हजार बाईस में पचास अजार का और जो हमारा रेट अफ डेप्रिशेशन है एक तेट अफ डेप्रिशेशन देट इस टेन परसंट एस सेले ठीक है तो चलिए हमें 2023 यानि जब सवाल में कुछ भी नबोला जाए कब तक बनाना है तो हमेशा याद रखना लास्ट एक्टिविटी जो दे रखा हो उस एक्टिविटी को क्या करना है हमें कंप्लीट करना है लास्ट एक्टिविटी को क्या करना है तो लास्ट एक्टिविटी Duas Si that means 31 March 2013 समझ रहे बात को चलो अब सबसे पहले हम क्या करेंगे depreciation charge करेंगे 31 3, 2,021 that is SLM है 10,000 बचा कितने working note में minus करेंगे accounting में देखना बस इसमें फरक working note में कोई changes नहीं है जैसे पहले किया था वैसे ही है बस फरक कहा है सर account to account में change आया हुआ है सिर्फ account में change आया हुआ है सर इसके बाद ये date क्या आगया फिर से 31,3 20 that is 1,4 31,3 बचा 70 सेम यहां पर यहां पर तो ही की लगेगा मैंने working note कंप्लीट कर लिए एक छोटा सा एक्जामपल लिया है जिससे है कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए ठेक है अब देखते हैं हम आगी कैसे इसका treatment करेंगे बहाद सिंपल है एकदम सिंपल तरीके से सोचना है सिंपल से करना है date जो है वो है 1,4,20 that is 1,4,20 और हमने machinery खरीदा है तो पहले जैसे किया करते थे 2 bank और जो बच्चे नए है उनको पहले basic classes देखनी पड़ेगी तो समझ में आएगी एक लाग रुपए लिख दिया ठीक है अब इसके उपर डैप हम क्या करते थे यहीं दिखा देते थे इसके उपर डैप नहीं दिखाना है इसका depreciation दूसरे side में दिखाना है दूसरे side depreciation कितना दिखाना है अब यहां पहले हम क्या करते थे depreciation जो है हम कहां दिखा देते थे इस side में अब यहां नहीं दिखाना है depreciation के लिए हमने अलग से account बनाया है और इस account में दिखा देंगे depreciation that is हम 31, 3, 21 में by depreciation और यह आगय हमारा 10 के देखे पहले साल में फ़रक समझ में आ रहा है पहले हम इसी account में minus कर देते ते लेकिन यह जो method इसमें बोला गया कि depreciation तुम कहीं और अलग इखटा करो जिस साल बेचोगे उस साल minus plus कर लेना अभी नहीं करना तो अब जब account का हम totaling करेंगे तो सरी यह total तो बिल्कुल खाली खाली रहेगा बिल्कुल ऐसा ही रहेगा इसमें कोई चीज़ दिक्कत वाली बात ही नहीं एक लाख और एक लाख और जो end होगा हमारा 31 3 21 that is इसको लिखेंगे टू बैलेंस बाइबैलेंस है ना बाइबैलेंस इसके बाद देखा जाए तो इसको भी CD और BD बंद करना होगा क्योंकि यह liability आता है सर liability होता है क्या है यह बिल्कुल हाँ liability होता है भी दिखाया था मैंने कि आपके जब account बनाया था तो मैंने देखो liability site में दिखाया था तो यह क्या होगा liability तो इस situation में यह आएगा 10K और इधर आजाएगा 10K और इधर लिखेंगे 2 balance 2 balance CD और यह आएगा 31,3,2,021 कितना आ गया और फिर यह 1,4 को 21 में by balance balance bd आपने exam में पूरे पूरे word लिखने है ठीक है नई bd लिखना है balance पूरा लिखना है bl लिखना हूँ ठीक है अब आगे यहां पे भी एक चार एक केस और क्या वर्ड लिखा टू बैलेंस bd एक लाग अब दूसरा साल आ गया क्या इस मसीम्टी को हमने इस साल खरीद है या नेक्स्ट इयर खरीद है नेक्स्ट इयर खरीदा गया है फिर से डैप लगना है सर तो डैप तो यहीं पर लगेगा वहां तो लग नहीं सकता या ने सिंपल सी बात है जितनी बात डैप्रीशिशन लगेगा यहां पर ना लगा के हम एक सेपरेट अकाउंट में लगा लेगा चीक है इस कोश्चन में भी एक और पॉइंट में एड़न करूँगा जो कि बात में करूँगा मैं भी पहले यहां तक समझ लो फिर एड़ करूँगा तैस आपका 20 के टूटल आ जाएगा और 20 के आ जाएगा यहां जाएगा बाए बैलेंस सीडे इधर तो आएगा नहीं टू में आएगा यह तो टू बैलेंस सीडे और आगया 31 तीन बाइस और एक चार बाइस बाइब बैलेंस बी डी जैट इस टूइंटी के सर बेसिक क्लास लेक्चर एप पर नहीं मिल रही है स्वाइनल अकाउंट के लेक्चर वीडियो विज्वल है आप live क्लास में ना जाएगा आप content के अंदर जाए content के अंदर आपको definitely मिल जाएगा ठीक है या फिर आप चैट में एक मैसेज डाल देजिए कि मुझे समझ नहीं आ रहा है क्लास कैसे लेने आपके पास कॉल बैक आ जाएगा कल मॉर्णिंग में दस बजे चलिए अब सर दो साल कंप्लीट हो गए हैं इसको भी सीडी बनाना है 31,3,22 पाई बैलेंस सीडी एक लाक एक लाक एक लाक और एक जार 22 को टू बैलेंस इस कुश्चन में आपको कुछ ज़्यादा नहीं इसरी अकाउंट को कैसे हम पोस्टिंग करते हैं वो सिखा रहा हूँ बस मैं इसके अंदर आपको अब दूसरा मिसेंटरी खरीद लिया आपने एक दस बाईस में किस नाम से आजाएगा टू बैंक कितने का फिफ्टी थाउजिंद अब सर डप लग जाएगा बिल्कुल लगेगा डप कब लगेगा यह बाई देप्रीशिंटरी नमबर वन पर और बाई देप्रीशिंटरी नमबर पच्छे सो एक अत्यस थीन थेज़ यह अकाउंट वी ख्लोज यह अकाउंट वी ख्लोज यह 32.500 32.500 और यह आजाएगा 1.5 लक और 1.5 लक 1.5 लक और बाई बैलेंस 1.5 लक डीट क्या रहेगा यह लिजए यह हो गया हवारा पूरा का पूरा पोस्टिंग अगर आप इसे देख रहे हैं सारी चीज़ आपको अच्छे से विज्वल हो रहा है तो आपको पता लगा होगा कि पोस्टिंग कैसे करनी यानि इसमें हम सेपरेट अकाउंट लेके चलेंगे मसीनरी अकाउंट को अलग लेके चलेंगे स्रिफ और स्रिफ इसमें बाई किया जाएगा और प्रोविजन वाले में प्रोविजन रहेगा यहां तक कोई दिक्कत है तो बताइए कि वन लेक कैसे आए कोशन में गीवन था हमने एक लाग का मसीनरी खरीद है नहीं डेप्रीशेशन एक चार इकिस को नब्बे का हुआ तो फिर फरक क्या हुआ फिर प्रोविजन में इसमें डेप्रीशेशन नहीं लगाना इसके अंदर बैलेंस सीडी देखो कुछ डेप्रीशेशन आये नहीं तो आपको वापस से एक लाकी आ जाएगा ना अगर हम यहां पर दस अजार रुपे लिखते हैं तो बैलेंस सीडी बसता नब्बे हजार रुपे अब मालो मैं एक सवाल पूछता हूँ कि जो एक लाक वाली मसीनरी अस पर टोटल डेप कितना लग चुका है तीस अजार तो इसकी वेल्यू कितनी बची पता है सत्तर अगर मैं बोलू कि मैंने इसे अस्ती में बेच दिया तो बोलू कि दस कसर प्रॉफेट हो के समझ रहे बात को यहां तक क्लियर है आप सभी को यहां तक क्लियर है बिल्कUL तो आगे बढ़ जाए एक और इसी कोई एडवानस में ले के चलते हैं सेयल वाला कर ले को बाता है बस मैं यह कहना चाहता हूँ एक पोइंट एड़ कर रहा हूं मसीनरी मसीनरी 1 क्या कर आपने सोल्ड कर दिया पहले अगर अगर आपको पीछे वाली सारी बाते समझ में आ गई है तो ठीक है नहीं आई है तो आप पीछे वाले पॉइंट को जो अभी कर रखा इसे समझ लीजिए मैं इसी में बदलाव करूँगा सोल्ड में होगा क्या और उसे मैं अलग कलर से भी कर दूँगा ताकि आपको दिख जाए कि सरहां ये हुआ है ठीक है पीछे वाले में हमने इसमें बैलेंस सीडी नहीं लिखा न तो बैलेंस चलिए अब जब हम मसीनरी को बेचेंगे देखे क्या क्या होने वाला है मैं अलग मारकर से कर देता हूं लीजिए आपके लिए कर देता है बेच रहे हैं हम कब चलो डेट भी पूछ लिया सही है एक यह हम बेच रहे हैं चलो एक अत्यस तीन दो हजार तेईस को बिल्कुल एंड में बेच रहे हैं ठीक है तो सबसे पहले डैप तो लगेगा पूरा पूरा डैप लग गया अब जो मसीनरी बिकेगा इस पर फोकस कर ना इस पर ध्यान देना बिल्कुल मैं इसको थोड़ा और आपको अच्छे से दिखा देता हूं सामली बिल्कुल इस पर फोकस करना मैं क्या बोलना वर्डिक सुनना प्रोविजन फोर डेप्रीशेशन अकाउंट के अंदर उसी मसीनरी का डेप्रीशेशन रहता है जो मसीन झाल के हटा देना है यहां से तो अब देखो इसमें से एम वन बिक गया है तो उसके डेप्रीशेशन को निकाल के बाहर टू से करेंगे कैसे करेंगे टू और हम इसके लिए मसीनरी वर्ड इस्तमाल करेंगे इस अकाउंट में जाएगा सर जो मसीनरी बिका है कब बिका है सर 31, 33 में तो सर उसका टोटल डेप कितना है आपको जोड लो टोटल डेप कैसे भी करके देखो कितना हो गया 10 10, 20 और 10 30 तो यहां से हमें माइनस करना है 30,000 पहला पॉइंट और इसको लेके जाना है कहां सर इस अकाउंट में बाइ पी एफ डी प्रोविजन फोर डेप्रिशेशन कितने आ गए और जितने का बेचा है बैंक से क्या कर दो कितने का बेचा है आपने पचास का और जितने का लॉस हुआ है पी एंडल से लॉस यानि सारी कहानी वही है जो कि पुराने वाले में था बेचना और खरीदना इसमें तो सेम प्रोसेस है बस एक ये पॉइंट डेप्रिशेशन कौन सा आ जाएगा ये वाला उटके पी एफ डी वाला इसके अंदर जो आएगा यहां पर इस फिफ्टी थाउसन और इन सब पर डेट क्या रहेगा एक अत्यस तीन थेज़ इस अकाउंट में क्या बचेगा सरम बस सिंपल सी बात है टू बैलेंस आप ध्यान से नोटिस करोगे फचेश सो रुपे किसका डेप्रिशीशन से लाका टे है लाका इस अकाउंटमे सव कैसे इस अचाउंटमे इस Mm आएगा मसीनरी अकाउंट के बाई साइड में जैसे कि हम पहले डिप्रीशेशन दिखाएं करते हैं बस यह फरक है हमारे पहले वाले में और इस वाले में शरीदने वाला तो सेम प्रोसेस ही है डिप्रीशेशन इसमें लगने के बज़ाए इधर लगेगा इसमें डिप्रीश टोटल डिप्रीशेशन आएगा ठीक है क्लियर है यहां तक पहले हमारे स्टार्टिंग से ही डिप मैनस हो के आता था तो सरफ एकी साल का माइनस करके हम फिनिस कर देते था क्योंकि एकी का माइनस करना बचा रहा गया था अब इसमें पहले कभी डिप माइनस ही नहीं आए इसले टोटल डिप माइनस करके फिर करके